दोस्तों, अगर BATHROOM की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो या TOILET की, तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना बनता है, क्योंकि आज आपके लिए 20 से 25 बातें मैं ऐसी बताने वाला हूँ जो गलतियाँ की जाती हैं BATHROOM की कंस्ट्रक्शन में। और गलतियाँ तो उस दौरान हो जाती हैं, लेकिन एक दो महीने बाद उसका रिजल्ट दिखने पर लगता है, जो अपना पैसा आपने इन्वेस्ट किया है वो वेस्ट जाता है। तो आज इस वीडियो को देख लेना क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि छोटी चीज़ें होती हैं लेकिन ध्यान नहीं रखोगे वो काफ़ी बड़ी होंगी और आपका खर्चा बढ़ता जाएगा। तो कंप्लीट वीडियो देखना, आज BATHROOM TOILET की पूरी डिटेल देने वाला हूँ, प्रैक्टिकली आपको बताने वाला हूँ। बस उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन दबा लेना। देखो, सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊंगा, आजकल जो कंस्ट्रक्शन की जाती है, अगर हम बात करें BATHROOM की, जहां तो अटैच्ड आते हैं, रूम के साथ अटैच रखते हैं, जहां तो हम डिफरेंट बनाते हैं, लेकिन आपको जो मिनिमम साइज रखना है TOILET, अगर TOILET और BATHROOM अलग अलग से बना रहे हो, मैं बताता हूं आगे आपको कैसे बनाना चाहिए। TOILET BATHROOM अगर अलग बना रहे हो तो TOILET का साइज रखो पाँच बाई पाँच, स्टैंडर्ड भूल जाओ, पाँच बाई पाँच का साइज अगर TOILET का रखते हो काफ़ी अच्छा साइज रहता है, ईजिली सब कुछ एक्सेसिबल होता है, और हाइट आप आठ फुट रख सकते हो उसकी। अगर BATHROOM बनाना है अलग से, फिर पाँच बाई छः का BATHROOM आप बना लीजिए, हाइट आठ फुट रखिए। लेकिन मैं एक चीज़ आपको ज़रूर कहूँगा, अगर आप BATHROOM बनाने जा रहे हो, BATHROOM TOILET, तो अटैच उसको रखिए, क्योंकि उसमें होता क्या है, छः बाई सात का रखना है आपको। अटैच रखोगे अगर आपको छः बाई सात का सिंपल रखना है, उसमें आपका एरिया भी सेव होता है और कंस्ट्रक्शन कॉस्ट भी सेव पड़ती है और काफ़ी अच्छा आप उसको बना सकते हो। मैं आगे बताऊंगा कैसे, क्योंकि अगर हम बात करते हैं जो स्टोरेज हमने हाइट उसकी आठ फुट रखी थी, ऊपर आप स्टोरेज के लिए छोड़ दीजिए, बाकी पूरा एरिया आपका क्या आ गया BATHROOM में। और इसमें आपको एक चीज ध्यान देनी है, जब भी ये कंस्ट्रक्शन आप करोगे तो आपको जो जोन होगा, अटैच की मैं बात कर रहा हूं, आपको जो गलती की जाती है वो क्या की जाती है, एक लेवल रख दिया जाता है, मतलब पूरा जो BATHROOM होगा एक लेवल रखा जाता है। वैसे नहीं करना है आपको, आपको जो लेवल रखना है वो रखना है, आपको डिफ्रेंशिएट करना है जो आपका वेट एरिया होगा। अगर मैं आपको समझाऊं, हमारा वेट एरिया कौन सा है, जहां हम लोग नहाते हैं, ठीक है, जहां हम लोग नहाएंगे वो हमारा वेट एरिया हो गया। वो आपको एरिया हमेशा डाउन रखना है, एक इंच या डेढ़ इंच आप उसको डाउन रखो तो वो जो पानी होगा वो डायरेक्ट वहां स्लोप के थ्रू चला जाएगा, ठीक है। और जो हमारा ड्राई एरिया रहेगा, क्योंकि हमें वॉश बेसिन, जो हमारी TOILET seat रहेगी वो मतलब दिन में काफ़ी टाइम यूज़ होगी, लेकिन हमारा जो वॉश एरिया होगा एक बार होगा वो साइड पर रहेगा, उसका कोई नहीं, उसको मतलब डिफरेंट आपको लेवल दे देना है। फिर हमें दिक्कत आती है चूज़ करने में जो हमारा वॉश बेसिन रहेगा। वॉश बेसिन आजकल आप सामने शेप देख रहे हो, डायरेक्ट फुल वॉश बेसिन आ जाता है। ये मेरे ख्याल में ये यूज़ करना चाहिए, एक तो अच्छा दिखता है, दूसरा इसमें क्लीनिंग के दौरान कोई झंझट इसमें नहीं आता है। फिर हम बात करते हैं जो TOILET seat हमें वॉल माउंटेड करनी है या जो हमारी वेस्टर्न या इंडियन रहती है, जो आपको आ, सही करनी है। देखो, अगर वॉल माउंटेड के साथ जाते हो वॉल माउंटेड देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है मतलब एक देखने में अच्छी होगी, लेकिन कॉस्ट उसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। उसका डिसएडवांटेज एक ही चीज़ है, जब उसको आप फिक्स करते हो, क्योंकि उसका जो वाटर टैंक रहता है वो कहाँ फिक्स होता है हमारा वॉल में। और अगर वो प्रॉपर से फिक्स नहीं हुआ तो बाद में अगर फ्यूचर में वो ख़राब होता है या लीकेज होती है तो पूरी वॉल में आपको डैम्पनेस दिखेगी। उसको सही करने के लिए आपको पूरी टाइल निकालनी पड़ेगी, पूरी वॉक्स निकालना पड़ेगा, तो वो दिक्कत आपको बाद में आ सकती है। लेकिन वॉल माउंटेड देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है और एक साफ सुथरी रहती है, क्लीनिंग में कोई दिक्कत उसको नहीं आती है। बाकी आप वेस्टर्न के साथ जाओ, वो भी काफ़ी अच्छी दिखेगी, वो भले आप बाले फिटिंग करवा दो। और ये मैं पहले क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये आपको पहले जो आपका कॉन्ट्रैक्टर या मिस्त्री होगा वो आपको पूछेगा कि आपको वॉल माउंटेड चाहिए या वेस्टर्न या इंडियन। तो वेस्ट, आप मेरे ख्याल में वेस्टर्न के साथ जाइए, काफ़ी अच्छी साइज़ उसका प्रॉपर साइज़ रखिए, क्योंकि छोटे साइज़ में वे तो प्रॉपर साइज़ में, अगर बड़े साइज़ में लगाते हो तो काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। आप सोमानी के जाओ, जैगुआर की जाओ, किसी भी कंपनी के जाओ, काफ़ी अच्छी आपको नौ से दस हज़ार रुपये में वो सीट, toilet सीट मिल जाएगी। फिर आती है बात अगली किसकी, सेप्टिक टैंक की। देखो जो सेप्टिक टैंक आपको रखना है, मेरे ख्याल में सेप्टिक टैंक आपको पहले ही बड़ा सेप्टिक टैंक चूज करना है। आपको जैसे हमारा स्टैंडर्ड साइज रहता है पाँच बाई आठ बाई छः का, तो आप जितना बड़ा सेप्टिक टैंक यूज करोगे उतना सही है, क्योंकि झंझट रहेगा बार बार क्लीनिंग का, तो वो झंझट मेरे ख्याल में नहीं रखना है आपको। और सेप्टिक टैंक की पार्टीशन जैसे हमारी रहती है, इसमें मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ सेप्टिक टैंक पे, उसमें मैंने बताया था पार्टीशन किस हिसाब से आपको करनी है। तो पार्टीशन आपको रखनी ही रखनी है, और साथ में आपको देख देना है जंक्शन बॉक्स। जो भी आपका सेप्टिक टैंक होगा उससे पहले जंक्शन, जंक्शन बॉक्स जो होगा वो आपको अच्छे से प्रोवाइड करना है, कि बाद में जो क्लीनिंग वगैरह अगर बाई चांस ब्लॉकेज हो जाती है तो जंक्शन बॉक्स की हेल्प से वो हो सकती है, क्योंकि वो थोड़ा साफ सुथरा रहता है as compare to septic tank. फिर हम BATHROOM में फिर से आते हैं, TOILET BATHROOM में हमारा जो वेंटिलेशन का है वो आपको प्रॉपर ध्यान रखना है। अगर वेंटिलेशन का ध्यान नहीं रखा तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है, BATHROOM यूज़ करने में काफ़ी ज़्यादा आपको परेशानी होगी, स्मेल वगैरह काफ़ी रहेगी। दूसरा उसमें वेंटिलेशन नहीं होगी। आपको वो जो विंडो देनी है, मेरे ख्याल में डेढ़ बाई दो की विंडो मस्ट आपको प्रोवाइड करनी करनी है BATHROOM में। अगर बाई चांस आप विंडो नहीं दे सकते हो तो आपको वहां कटआउट देना ही देना है। कटआउट और विंडो के बिना, वेंटिलेशन के बिना आपको BATHROOM का कभी मेरे ख्याल में कंस्ट्रक्शन नहीं करवाना, कुछ ना कुछ जुगाड़ उसका आपको करना रहेगा। नेक्स्ट चीज आती है जो आपको वाटर प्रूफिंग करवानी है, वो मस्ट करवा लीजिएगा। वाटर प्रूफिंग आपको इस तरीके से करानी है, अगर आप दूसरे तीसरे स्टोरी पे हो वहां तो मस्ट हो जाती है आपको वाटर प्रूफिंग करानी है, लेकिन अगर आप नीचे भी ग्राउंड फ्लोर पे भी कंस्ट्रक्शन करवाए तो वाटर प्रूफिंग करवाइए, नहीं तो बाद में क्या होगा, थोड़ी सेटलमेंट होने के चांसेस उस एरिया में हो जाते हैं, क्योंकि पानी तो थोड़ा बहुत तो जाएगा। तो वाटर प्रूफिंग प्रॉपर से करवा लीजिए। ब्रिक बेड कोबा अगर पॉसिबल है, आपका बजट ज़्यादा है, ब्रिक बेड कोबा करवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपको जब भी आपको BATHROOM जो कंस्ट्रक्शन करवानी है उस एरिया में आपको संकन स्लैब देनी पड़ेगी। संकन स्लैब नहीं दोगे, प्रॉपर से आपको स्लोप नहीं मिलेगी, प्रॉपर से आपको एक लेवल नहीं मिलेगा, तो आपको संकन स्लैब देनी ही देनी है। भले एक फुट की दो, लेकिन आपको संकन स्लैब देनी है। उसके बाद आप फिलिंग कर लो, आपको पाइप दौड़ाने में भी ईजी होगा और काफ़ी ज़्यादा दिक्कत दिक्कत उसमें आपको देखने को नहीं आएगी। फिर हम बात करते हैं आपको जो टाइल यूज़ करनी है, कभी भी bathroom में एक चीज़ ध्यान रखना, सेरेमिक टाइल कभी यूज़ नहीं करना। सेरेमिक टाइल यूज़ करोगे थोड़े टाइम बाद मूवमेंट, क्योंकि सेरेमिक टाइल मिट्टी से बनी है तो वो दिक्कत आ जाती है बाद में, क्योंकि पानी सोखती है सेरेमिक टाइल, तो बाद में दिक्कत आएगी। तो आपको हमेशा विट्रीफाइड टाइल यूज़ करनी है, कोई ग्रूव उसमें यूज़ नहीं करना है। और विट्रीफाइड टाइल आप वॉल पे वही यूज़ करो और नीचे भी यूज़ करो। फ्लोरिंग में जो टाइल आप यूज़ करोगे उसका कलर चूज़ करने में थोड़ा ध्यान देना, वो इस हिसाब से यूज चूज़ करना, क्योंकि डस्टी रहेगी तो वो गंदा ना दिखे, इस हिसाब से आपको देना है। और हमेशा एंटी स्किड टाइल आपको फ्लोरिंग में यूज़ करनी है bathroom में, क्योंकि स्लिपेज का डर रहता है, तो आपको पहले ये चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है। और स्लोप प्रॉपर पहले ही अगर आप स्लोप नहीं दोगे तो दिक्कत आपको बाद में आती रहेगी। और एक बहुत बड़ी गलती होती है शॉवर, मतलब देखो जब भी आप bathroom बनाने जाओ एक लेआउट जरूर रखो, मिस्त्री या ठेकेदार पे भरोसा करके मत करो, ये सामने आप bathroom देख रहे हो दोनों में गड़बड़ है, तो आपको पहले एक लेआउट जरूर बना लेना। आपका जो आ, आ, देखो इधर हुआ क्या है, शॉवर जो है, शॉवर के सामने डोर कभी नहीं रखना, तो यहाँ वही हुआ है, यहाँ किया गया क्या, पहले वेट एरिया रखा है फिर ड्राई एरिया रखा है, मतलब मिक्स किया है, यहाँ डिफरेंशिएट नहीं किया दोनों चीजों को। तो आपको ड्राई अलग रखना है, वेट अलग रखना है, और डोर के सामने कभी भी आपको शॉवर यूज नहीं करना है, क्योंकि जब शॉवर यूज करोगे पानी कुछ उछल के डोर पे जरूर जाएगा। और यहाँ वुडन का डोर है, तो आपको या तो पीवीसी का यूज करो डोर, अगर पीवीसी का नहीं कर रहे हो बाहर वुडन का रखो, अंदर पीवीसी की शीट जरूर लगाओ, तो ये बाद में दिक्कत होगी कि सड़ने का चांसेस काफी ज्यादा रहते रहते हैं। और आपका जो वॉश बेसिन एरिया वो अलग रखो, शॉवर एरिया अलग रखो, वॉश बेसिन और toilet seat आप एक जगह सामने रख सकते हो, मतलब एक तरफ आप वॉश बेसिन रखिए, एक जगह आप जो toilet seat रखिए, दूसरी तरफ आपका शॉवर या वॉशिंग एरिया हो जाएगा, उसी में आप जो गीजर है वो रखिए, ठीक है। ये हो गया, इधर तक हमारा क्लियर हो गया। और फिर जब कंस्ट्रक्शन कर रही है, जब पाइप फिटिंग हो रही है, पाइप फिटिंग में भी आपको ध्यान देना पड़ेगा, हॉट वाटर कोल्ड वाटर की अलग अलग पाइपिंग है, ये तो पता ही पता है। पीवीसी यूज़ करो, एमएस की जरूरत नहीं है यूज़ करने के लिए, सीपीवीसी या पीवीसी दोनों में से कोई चूज़ कर लो, वो यूज़ करो, अच्छी कंपनी की सुप्रीम या किसी की भी पकड़ लो, उस पर अलग वीडियो रहेगी, इसमें मैं ये चीज़ नहीं मैंशन करूंगा मैं। लेकिन जब भी आपको ये चीज़ लगवानी है, फिटिंग करवानी है, आपको जहां हमारा देखो, जहां हमारी मोस्टली मेरे मे, मेरे ख्याल में दो वॉल, दो क्या तीन वॉल आपको नौ इंच की रखो, bathroom में तीन इंच की नौ इंच की रखोगे तो जब उसमें कटिंग होगी, पाइप फिटिंग होगी तो थोड़ा ठीक रहता है। अगर आप नौ इंच की रखते हो तो उसमें पाइप फिटिंग के दौरान आर पार दिखेगा, स्ट्रक्चर को इफेक्ट होगा। दूसरा, जब आप गीजर या कुछ हैवी चीज़ टांगते हो तो नौ इंच की दीवार में वो अच्छे से टिकती है, टिक जाएगी, लेकिन जब आप उसमें आ, हिल्टी मारोगे तो बाद में वो क्रैक्स आपको देखने को मिल सकते हैं। तो मेरे ख्याल में नौ इंच रखो। ऐसे भी अगर आप वॉल माउंटेड सीट के साथ जाते हो वहाँ आपको नौ इंच दीवार चाहिए ही चाहिए। और जो आपकी मेन पाइप रहेगी वो छः इंच से कम नहीं रखना। अगर छः इंच से कम रख रहे हो तो बाद में दिक्कत गारंटी आएगी, ब्लॉकेज के चांसेस रहे रहेंगे। तो मेन आपकी छः इंच की रखो। और पॉसिबल एक चीज़ एक ध्यान रखो कि वो आपकी सीधी रहे, उसमें बेंड ज़्यादा नहीं डालना, मतलब आपकी पाइप डायरेक्ट जाए, बेंड जितने कम हो सकते हैं उतने कम करो, 45 डिग्री दे दो या वाई बेंड दे दो। लेकिन अगर आप ज़्यादा बेंड देते हो तो ब्लॉकेज के चांसेस, बैक मारने के पानी के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, उससे स्मेल काफ़ी ज़्यादा bathroom में आपको देखने को मिलेगी। और एक चीज़ आपको ध्यान देना, जब भी आप फिटिंग करवा रहे हो इलेक्ट्रिक पॉइंट, आपका जहाँ वॉश बेसिन एरिया वहाँ इलेक्ट्रिक पॉइंट रखो, गीजर के लिए इलेक्ट्रिक पॉइंट रखो, एक एक्स्ट्रा वॉशिंग मशीन के लिए इलेक्ट्रिक पॉइंट रखो, मतलब पॉइंट्स का पूरा ध्यान देना। पूर्व में जब पहले इसीलिए आपको कहा था आप लेआउट जरूर बनाना, जब भी आप bathroom बनाने जा रहे हो एक लेआउट जरूर रखो। मतलब लेआउट बनाने में क्या, सीधा ड्रॉ करो, रेक्टेंगुलर शेप का हमारा bathroom मोस्टली अच्छा रहता है, कहाँ सीट आएगी कहाँ क्या आएगी, तो उससे थोड़ा दिमाग में रहता है कि अगर मैं यहाँ नहीं करूंगा वहां नहीं करूंगा तो वो दिक्कत रहती है, तो वो पहले ही डिसाइड हो जाता है। तो ये चीज़ आपको देखनी है। और टैप जब आपको यूज़ करने हैं तो यहाँ हमारा मिक्सर, आजकल मिक्सर यूज़ करो, थोड़ा कॉस्टली रहता है, चार से पाँच हज़ार का रहेगा, लेकिन टैप यूज़ करो, मिक्सर यूज़ करो सॉरी। और जो आपके टैप का रहेगा, मटीरियल चूज़ करने में कभी गलती मत करना, मटीरियल प्रॉपर यूज़ करना। और जो असेसरीज रहती हैं उसके लिए पहले ही पूरा डिसाइड होना चाहिए कहाँ पॉइंट आएगा, क्योंकि अगर स्टोरेज बॉक्स थोड़ा बहुत रखते हो तो मेरे ख्याल में bathroom में वो बहुत अच्छा है। और अगर आप bathroom में ही वॉशिंग एरिया रख रहे हो, वॉशिंग मशीन रख रहे हो, क्योंकि काफ़ी लोग वॉशिंग एरिया अलग रखते हैं, लेकिन मोस्टली इंडिया में वो वॉश, जो वॉशिंग मशीन है वहीं रहती है, तो वॉशिंग जो एरिया रहेगा वो भी आपका वेट एरिया में रखना, अलग से आपका एक पोर्शन रखना कि आपका वॉशिंग एरिया वहाँ रहेगा। तो जो आपकी जब आप बाथ ले रहे हो, पानी नहा रहे हो, तो आपका वॉशिंग मशीन को कोई इफेक्ट नहीं हो, पानी वहाँ नहीं जाए। और डाउन जैसे मैंने कहा वो चीज़ आपको पहले ही ध्यान देनी है। तो ये थी 20 से 25 चीज़ें। I hope आपको आइडिया लग गया होगा कि bathroom को किस हिसाब से डिजाइन करवाना है। ऐसी एक और वीडियो आपके लिए आएगी bathroom पे जिसमें 20 से 25 चीज़ें और मैं आपको बताऊंगा। अभी मैं अलविदा लेता हूं, लेकिन प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा कर।